नौर्थ वेस्ट दिल्ली के आखजादपुर चौक पर बजरंग दल के कारिकरताओं ने अर्धनदन होकर जबरदस्त हंगामा किया। गौ वंश के लिए नगर निगम कोई विवस्था नहीं कर रहा है। पुलिस ने काफी मशक्कत के बाद रोड खाली करवाया। दरसल ये मामला बीते 21 तारिख का है जब सुबह तकरीबन 9 बजे के आसपास पीसियार कॉल द्वारा जानकारी मिली कि एक गाई ट्रेन के चपेट में आ गई है जिसमें उसे गंभीर चोटें आई है। सूचना पाते ही अस्थानिय अथाना पुलिस मौके पर पहुची लेकिन पाया की गाई ठीक है और उस समय सही से चल फिर रही है। लेकिन शाम के वक्त गाई अचानक जमीन पर गिर गई और चल फिर नहीं पा रही थी। लोगों ने आरोप लगाते हुए बताया कि MCD को कई बार फोन किया गया परन्तु हर बार की तरह इस बार भी MCD का कोई भी अधिकारी मौके पर समय से नहीं पहुचा नहीं कोई संतोश जनक जबाब दिया। और उनके फोन में हमारे पास है। सब वहीं बोल रहे हैं कि मरदा की तब हमारे रहेंगे। या तुर फ्रेवर के नीचे हैं। और गाई को बहुत चोट लगे हैं। गाई कवर बती है। गाई के बेटें बच्चे हैं। पिर क्या बजरंग दल के लोग मौके पर पहुचे और गाई को रिक्षे पर रखकर आजादपुर में चोराहे की लाल बती को जाम कर कपड़े उतार कर नारे बाजी करने लगे। मामला फिर पुलिस के संग्यान में आया। पुलिस मौके पर पहुचकर लोगों को समझाने में जुट गई। लेकिन लोगों की भीड इतनी थ और मंशा पर अनेक सवाल खड़े करता है क्योंकि लोगों की समस्या में भी अगर MCT इस तरह की लापरवाही बरतने का काम करती है तो ये अपने आप में एक बड़ी समस्या है। मेरे पर रखके हमने रोर जाम करा थाने के सामने हैं जब जाए के हमारी सुन्वाई हुई है और दुबेर में 4 बजें सामकों 4 वे 100 नमर आई थी। पिलिस वालों ने भी SI ने फोन करा था मेरे भी फोन से तो उन्हों के भी सुन्वाई नहीं हुई वो कहते हैं हम दूर है मंडी के आसपास आवारा पशु घूमते रहते हैं और हादसों का शिकार ये बेजुबान होते रहते हैं पर नगर निगम कोई वेवस्था नहीं करता ये पूरा मामला रेलवे पडिसर और ट्रेन से जुड़ा हुआ है फिलाल ये मामला रेलवे पुलिस का है या दिल्ली पुलिस का इस बात को लेकर अधिकारियों में बातचीत के बाद मामला रेलवे पुलिस को सौप दिया गया है भारत रपन टीवी के लिए दिल्ली से भावुक शर्मा की रिपूर्ट